बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं Chef Armaan Aleem. आप लोग देख रहे हैं हमारा फूड फ्लेवर चैनल AHM और हमारी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली। इंशाल्लाह जहाँ जहाँ भी हैं सब खैरियत से होंगे, उम्मीद करता हूँ। व्यूअर्स, आज मैं बनाने वाला हूँ बहुत ही मज़ेदार से जनाब karele, कोई कड़वाहट नहीं होगी, बहुत ज़बरदस्त आपको recipe देने वाला हूँ। मेरे साथ ज्वाइन रहेगा। फिर आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट होती है, चैनल पर नहीं तो भाई जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अजीज़ दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। बहुत छोटा सा हमारा ये काम होता है, आप लोग कर दिया करें, बगैर पैसों के होता है, यकीन माने। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं, जल्दी से karele बनाते हैं, बहुत ही मज़ेदार।
तो वीवर्स, karele हमने ले लिए हैं, एक के जी मैंने karele लिए हैं। अच्छे karele देख के ले लीजिएगा, कभी कभी ये बहुत ख़राब और पिलपिले वगैरह वाले karele हों तो बिल्कुल नहीं लेने हैं, ठीक है। तो karele ले लिए बिल्कुल फ्रेश और बहुत ही ज़बरदस्त, तो बहुत ही मज़ेदार से इंशाअल्लाह करेलों की recipe बनाएंगे। सबसे पहले इसकी हमने करनी होती है भाई कटिंग। कटिंग करने के लिए देखिए हमने इसके जो ऊपर की जो छिलके होते हैं ना, जो इसकी क्रोकोडाइल वाली स्किन होती है भाई, बिल्कुल क्रोकोडाइल की तरह अल्लाह पाक ने इसको देखिए बनाया है और क्या ही शानदार। ये हमने बिल्कुल रिमूव कर देनी है ऊपर से, बिल्कुल देखें इस तरह से मैंने इसको रिमूव कर दिया है। और अब हमने लगाना है इसके बीच में एक चीरा लगाएंगे और इसके अंदर के जो बीज होंगे ना गाइस, वो भी बहुत ही कसेले होते हैं, कड़वे होते हैं, उनको हमने बिल्कुल निकाल देना, ठीक है। अक्सर लोग इसको निकालते नहीं हैं, इसी तरह बना लेते हैं। बीज इसके अंदर बहुत अच्छे लगते हैं, अगर पक्के बीज हों तो आप बिल्कुल अलग अलग से बीज भी ऐड कर सकते हैं, पर ये अगर आप इसके अंदर डालेंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा कड़वे karele बनेंगे। इसको रिमूव करना बहुत ही आसान है, देखिए बिल्कुल हाथ की मदद से, ज़रूरी नहीं कोई चमचे वमचे से करें, आप हाथ से जिस तरह ये साफ़ हो सकते हैं ना, देखें आप बिल्कुल इस तरह क्लीन, वो किसी चीज़ से नहीं हो सकते। सो व्यूअर्स, अब हमने इसकी कटिंग करनी है, बिल्कुल गोल स्लाइस करेंगे, गोल कटिंग करेंगे इसकी। ये देखें बिल्कुल इस तरीके से, ज़्यादा बड़े भी नहीं करने और ज़्यादा बारीक भी नहीं करने। और यकीन माने इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह इसको 50% में गारंटी लेता हूँ कि भाई 50% इसकी कड़वाहट मैं बिल्कुल ख़त्म कर दूँगा। और बहुत ही मज़ेदार जनाब ये चटपटे से और मज़ेदार जनाब ये karele हमारे रेडी होंगे। तो गाइस हमने इसकी कटिंग कर ली, देखिए बिल्कुल फ्रेश, और एक छन्नी में मैंने इसको डाल दिया है। ये देखें छन्नी में डालने का मकसद ये है कि अब मैं इसको लगाने वाला हूँ नमक। नमक लगाएंगे इसको तकरीबन तीन थ्री टीस्पून इसको नमक ऐड कर देंगे इसके ऊपर और अच्छे से इसके ऊपर मलेंगे नमक को। ये देखें बिल्कुल इस तरीके से तीन टीस्पून में इसके अंदर नमक ऐड कर रहा हूँ और अच्छे से इसको मलने के बाद छन्नी में हमने इसको रखना है ताकि इसका जो है गाइस सारा का सारा कसेला पानी, जो कड़वा पानी होता है वो बिल्कुल निकल जाएगा। और मैं इसको धूप में रखूँगा, ठीक है गाइस। अगर आपके पास धूप ना हो तो बिल्कुल एक दो घंटे के लिए धूप में रख दें, नहीं तो आप इसको बिल्कुल वैसे ही रख सकते हैं हवा के अंदर भी। तो आपको मैं दिखाता हूँ इंशाल्लाह थोड़ी देर के बाद दो से ढाई घंटे हम इसको धूप में रख देते हैं। सो व्यूअर्स ये देखें मैंने इसको धूप लगा ली है अच्छे से और ये देखें कितने ही ज़्यादा खुश्क हो चुके हैं। और ये देखें इसका जो कड़वा पानी होता है ये देखें बीच में बिल्कुल आ गया है। ये देखें आप नीचे जो है बिल्कुल इसका कड़वा पानी, इसको अच्छे से अब धोना है, बिल्कुल खुले पानी से हमने धोना है क्योंकि इसका जो नमक है वो हमने इसको बिल्कुल रिमूव कर लेना है इसका नमक को, ठीक है। नमक रिमूव करने के बाद तो माशाअल्लाह सुबहान अल्लाह क्या ही जनाब करेलों के आप देखें कितनी मज़ेदार सी लुक आ रही है।
बहुत ही मज़ेदार बनेंगे इंशाअल्लाह। तो देखिए अब हमने इसको अच्छे से पहले धो लिया है, मैंने बताया नमक का पानी बिल्कुल रिमूव कर लेना है। अब पैन ले लिया है जिसके अंदर हमें इसको fry करना है। तो गाइस आधी कड़वाहट तो देखें इसकी हमने वहाँ निकाल दी और बची कुची कड़वाहट हम इसको fry करके निकाल देंगे। और देखिए मैंने इसके अंदर ऑयल थोड़ा इतना लेना है कि हम इसके अंदर इसको fry भी कर लें और कुक भी कर लें। तो पहले तो हम इसी तेल के अंदर इसको fry करेंगे और बाद में इंशाल्लाह इसी तेल के अंदर हम इसको कुक भी कर लेंगे। सो व्यूअर्स ये देखें इसके अंदर हमने बिल्कुल ऐड कर दिया है अपने karele, प्यारे प्यारे से देखिए कितने ही खूबसूरत लग रहे हैं, जायके में भी बहुत ही मज़ेदार होते हैं, मुझे तो बहुत ही पसंद है। चने की दाल के साथ बने या टमाटर प्याज हो और या किसी भी चीज़ के साथ। तो गाइस ये देखिए प्याज मैंने इसकी कटिंग कर ली है, जब तक हमारे karele हो रहे हैं fry तो हम इसकी प्याज कटिंग कर ली है और टमाटरों को भी भाई कटिंग कर लेते हैं। तकरीबन इसके अंदर चार अदद टमाटर जाएंगे गाइस, और टमाटरों की भी किसी भी तरीके से आप कटिंग कर सकते हैं। बारीक स्लाइस कटिंग करने से ये जल्दी से मेल्ट हो जाएंगे और बहुत ही जल्दी भाई परफेक्ट से कुक हो जाएंगे। तो व्यूअर्स जब तक हमारे karele हो रहे हैं fry, हमने अगर टमाटर कटिंग करने हैं, प्याज को कटिंग कर लिया है और बहुत ही प्यारी सी भाई करेलों में से खुशबू भी आ रही है। और यकीन माने, और आपको जितने इसकी कड़वाहट बिल्कुल ख़त्म करनी है ना तो आप उतने ही ज़्यादा इसको fry करिएगा, पर मैं ज़्यादा fry नहीं करता क्योंकि बिल्कुल ही अजीब सा टेस्ट हो जाता है, कड़वा कड़वा सा। नॉर्मल सा मैं इसको fry करूँगा ताकि इसका थोड़ा बहुत टेस्ट रहे, मुझे तो बहुत मज़े का लगता है। सो व्यूअर्स अगर आप इसको बिल्कुल कड़वाहट ख़त्म करना चाहते हैं तो अच्छे से इसको fry कर लीजिएगा। देखिए मैंने बिल्कुल इस तरह का कलर देना है इसको। अब ये मेरे हिसाब से बिल्कुल परफेक्ट हो चुके हैं। फ्लेम मैंने बंद कर दिया है और बिस्मिल्लाह करके इसको निकाल लेते हैं गाइस कढ़ाई के अंदर से। सो व्यूअर्स ये देखें बहुत ही मज़ेदार इस टाइम बनेंगे। आगे के मसाला जात आपको इंशाल्लाह मैं बताता रहता हूँ, मेरे साथ ज्वाइन रहेगा। और बहुत ही यमी और चटपटे मज़ेदार से जनाब प्याज, karele और टमाटर हमारे रेडी हो जाएंगे। सो व्यूअर्स देखिए करेलों को बिल्कुल मैंने डिश आउट कर लिया है अलग से, और उसी ऑयल के अंदर अब हमने तीन अदद दरमियानी साइज़ की प्याज ले ली थी और कटिंग करके रख ली थी, बारीक कटिंग कर लिया इसको बिल्कुल मैंने सौते कर लिया है। पाँच मिनट के अंदर सौते हो जाएगी, ज़्यादा रेडिश वगैरह नहीं करनी है, ठीक है। बिल्कुल देखें बिल्कुल परफेक्ट हो चुकी है इस वक्त। और इसके बाद हमने प्यारे प्यारे से गाइस पिंक कलर के टमाटर, अपने लाल लाल टमाटर इसके अंदर ऐड कर दिए हैं। अब हम इसके अंदर मसाले ऐड कर लेते हैं। सो इसके अंदर जो जाएगा वन एंड हाफ टी स्पून कुटी हुई मिर्च, वन टीस्पून ज़ीरा, हाफ टी स्पून हल्दी और नमक थोड़ा सा लीजिएगा क्योंकि करेलों के अंदर पहले ही नमक था। अगर आप नमक कम खाते हैं तो बिल्कुल स्किप कर दीजिएगा। तो मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है गाइस इस वक्त पिसा हुआ धनिया वन टीस्पून। सो व्यूअर्स मसाले को अच्छे से भूनना है टमाटरों को, इंशाअल्लाह बहुत ही मज़ेदार ये इसको कुक कर लेना है दस मिनट में। देखें बिल्कुल टमाटर मेल्ट हो चुके हैं, मसाला बहुत ही बढ़िया सा भुन चुका है। पानी डालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, टमाटरों का अपना ही पानी काफ़ी था इसके अंदर। सो व्यूअर्स अब हम इसके अंदर डालने वाले हैं बड़ी वाली हरी मिर्च, इस तरह से कटिंग करके डाल देगा। अगर आप ज़्यादा चिल्ली खाना चाहते हैं, ज़्यादा स्पाइसी, तो भाई छोटी वाली मिर्चें डाल दीजिएगा, बहुत ही मज़ेदार इंशाअल्लाह मज़ा आ जाएगा। सो व्यूअर्स फ्लेम को मीडियम कर देते हैं। तो देखें क्या ही बात है जनाब, मज़ेदार सी खुशबू आ रही है प्याज और हमारे इसकी। अब हम इसके अंदर डालने वाले हैं गाइस karele जो हमने fry कर लिए थे।
बिल्कुल इसके साथ हम जितने हाफ कुक ये हो गए थे और बिल्कुल इसको फुल कुक कर लेंगे आप। और मज़ेदार से जनाब हमारे karele प्याज टमाटर बिल्कुल रेडी हो जाएंगे। बहुत ही मज़ेदार लगते हैं, इंशाल्लाह आप लोग बना के ज़रूर खाइएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा। सो व्यूअर्स, जहाज़ आ गए हैं हमारे पास, तो, तो हमारे जहाज़ निकल गए हैं, तो आगे का प्रोग्राम शुरू करते हैं। <laughs> और ऐसा होता रहता है गाइस। सो व्यूअर्स, अब मैं इसके अंदर डालने वाला हूँ ये है भाई गरम मसाला, पिसा हुआ गरम मसाला लास्ट में ऐड करूँगा थोड़ा सा। इस तरह से मैंने इसके ऊपर स्प्रिंग कर दिया और आप देखें मज़ेदार से खुशबू आएगी इंशाल्लाह गरम मसाले की। सो व्यूअर्स, इस वक्त इसको हम ढक देते हैं पाँच मिनट से छः मिनट के लिए, इंशाल्लाह ये परफेक्ट कुक हो जाएंगे। मीडियम टू लो फ्लेम पे रखेंगे तो देखें सुबहान अल्लाह जनाब पाँच मिनट बाद बिल्कुल परफेक्ट कुक हो चुके हैं। क्या ही मज़ेदार सी जनाब खुशबू आई है, क्या हटाते ही। सो व्यूअर्स, लाजमी आप लोगों ने ट्राई करना है और अपने कमेंट्स के ज़रिए अपनी राय का इजहार ज़रूर किया करें और हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। मज़ेदार से करेलों की recipe बिल्कुल रेडी है। इजाज़त दीजिएगा, नेक्स्ट recipe में मिलता हूँ आप लोगों से। फ़ी अमान अल्लाह।